नमस्कार, आज हम बनाएंगे फ्राइड चीकन, जो हमारे घर में बहुत सालों से बनता आ रहा है, टेस्ट में बहुत अच्छा होता है, जल्दी बनता है, मैरिनेट करके रखो, तो कभी भी आप निकालके बना सकते हो, तो आईए देखते हैं, आज की हुआरे रेसिपी फ्र आईल लगेगा फ्राइ करने के लिए, चावल का आठा लिया है मैंने, हल्दी थोड़ी सी, निम्बू का रस लिया है, आदे निम्बू का रस लिया है, गरम मिसाला, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, और अध्रक लैसूं का पेस्ट, एक टेबल स् पहले तो हम इसने नमक डालेंगे, नमक डालने के बाद हम डालेंगे ये लिम्बू का रस, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, मिक्स करके इसे आधा गंटा रखना है, आधा गंटा हो चुका है, अब हम इसमें डालेंगे, अध्रक लैसूं का पेस्ट, एक टेबल स्कून, धनिया, पाउडर, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मिसाला, और लाल मिर्च, मैंने इसमें दो टेबल स्कून डालनी है आब इसे कम या ज्याधा कर सकते हो, यह चीकन हमारा मेरिनेट हो चुका है, इसमें चाफल के आठे से, इसे अछे से कोट कर लेना है, इसे हम अछे से कोट कर लेंगे, यह इस तरह से सब कोट कर लेंगे, हम इसे ट्राइ करेंगे अच्छे से मारिनेट किये हुए है तो 7-8 मिनिट में तयार हो जाते है यह रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए थैंक यू